अरे क्या हो गया नगमा, ऐसे मुंह फुलाकर क्यों घूम रही हो तुम? रहने दो अम्मी, आपको सब पता है, पर आप लोगों ने मेरी एक भी सुनी? अब देखना, जिस घर में नमाजें होती थी वहां अब रोज सुबह घंटियां बजेंगी, भजन गूंजेंगे अब तो यहाँ। नगमा, फिर वही बातें। बेटी, ये खुशी का मौका है, तुम्हें तो खुश होना चाहिए कि अब तुम जेठानी बनने वाली हो, तुम्हारी देवरानी आने वाली है। अम्मी, ऐसी खुशी ना। ये कहकर नगमा वहां से चली गई और शबीना उसे देखती रह गई। शबीना के दो बेटे थे, बड़े का नाम असलम और छोटे का नाम अशरफ था। दोनों भाई जब छोटे थे तभी उनके अब्बा की एक हादसे में मौत हो गई थी। शबीना ने बड़ी मुश्किलों से अपने दोनों बेटों को पाला था। असलम को एक बढ़िया कंपनी में नौकरी मिली तो घर की आर्थिक स्थिति सुधरने लगी। उसके कुछ वक्त बाद ही असलम की शादी नगमा से हो गई और फिर छोटे भाई अशरफ की भी अच्छी नौकरी लग गई। ऑफिस में अशरफ की मुलाकात रसिका से हुई। दोनों पहले अच्छे दोस्त बने और फिर दोनों को एक दूसरे से प्यार हो गया। आज उन्हीं दोनों की शादी का मौका था। शादी के अगले दिन, अरे नगमा, सबके लिए चाय बना लो भाई। अम्मी, सबके लिए चाय अभी भी मैं ही बनाऊंगी। आपने तो कहा था कि अब मैं जेठानी हो गई हूँ तो उस रसिका रानी से कहिए ना चाय बनाने के लिए। या खुदा, तुम तो सुबह सुबह ही शुरू हो गई। हाँ, सारी गलती मेरी ही तो है। तुम पहले अपना दिमाग ठंडा करो, फिर हम आराम से बात करेंगे, ठीक है? और चाय की चिंता मत करो, वो मैं बना दूंगी। क्यों, आप क्यों बनाएंगी? नई बहू को कहिए ना, वो क्या बस आराम करने के लिए है? या अल्लाह, क्या करूं मैं इसका। अरे कल ही तो शादी करके आई है वो, और मैं उसे आज से काम पर लगा दूं? हाँ हाँ, क्यों कहेंगी आप उसे काम, वो तो आपकी लाडली है ना, और मैं मैं तो बस नौकरानी हूँ। इतना कहकर नगमा वहां से गुस्से में चली गई। दरअसल अशरफ और रसिका का रिश्ता नगमा को शुरू से मंजूर नहीं था, जबकि असलम और शबीना ने अशरफ की जिद के आगे हाँ कर दी थी। नगमा को इस बात से चिढ़ थी कि एक हिंदू अब उसकी देवरानी बन गई है और अब उसकी वजह से घर का पूरा माहौल बदलने वाला था। फिर उसी दोपहर, सुनिए अम्मी, अशरफ जल्दी आइए, खाना लग गया है। नगमा ने खाने की मेज पर सभी को बुलाया, जहां रसिका पहले से ही बैठी हुई थी।
अरे वाह भाभी, क्या बनाया है आज आपने?
आज घास फूस बनाई है।
<laughs> मतलब?
अब तो इस घर में घास फूस ही बनेगी ना, ना चिकन बन सकेगा और ना ही मछली या मटन। पता नहीं अंडा भी खा सकेंगे या नहीं। भाभी आप परेशान मत हो, मैं अंडा खाती हूँ। और चिकन मटन का क्या? बस करो नगमा, ये क्या कर रही हो, ऐसे बात करते हैं क्या? फिर और कैसे बात करूं मैं, आप ही बता दीजिए। इतना कहकर नगमा वहां से चली गई। हर किसी को नगमा की बात बुरी लगी थी। तभी रसिका ने कहा, मम्मी जी, आप फिक्र मत कीजिए, मुझे बुरा नहीं लगा, आप परेशान मत हो, धीरे धीरे सब ठीक हो जाएगा। बेटी, नगमा की बातों को दिल से मत लगाना, असल में वो दिल की बहुत अच्छी है, पर पता नहीं अभी ऐसे बर्ताव क्यों कर रही है। अगले दिन जब नगमा उठकर रसोई में गई तो उसने देखा कि रसिका पहले से ही सबके लिए चाय लेकर खड़ी थी। लीजिए भाभी, चाय पी लीजिए। ओ अच्छा, तो अब तुम अच्छी बहू बनने की कोशिश में लग गई। नहीं भाभी, ऐसी कोई बात नहीं है, आप चाय पी के देखो ना, सब लोग कहते हैं कि मैं बड़ी अच्छी चाय बनाती हूँ। मुझे नहीं पी। रसिका नगमा को खुश करने की लगातार कोशिश कर रही थी, लेकिन नगमा थी कि वो मुंह फुलाए ही घूम रही थी। फिर उसी शाम घर के बाहर एक टेम्पो आकर रुका। नगमा उस टेम्पो को देखकर बाहर आई तो उसने देखा कि टेम्पो में लकड़ी का एक बहुत सुंदर मंदिर रखा हुआ था। उसे देखते ही नगमा का गुस्सा और भी बढ़ गया। अम्मी, अम्मी इधर आइए, देख रही हो आप, अब आपकी नई बहू क्या करने वाली है। अरे क्या हो गया अब? उस रसिका ने अपने लिए मंदिर मंगवाया है। अब हम पठानों के घर में मंदिर सजेगा, जगराता होगा, चौकियां लगाई जाएंगी, भजन कीर्तन होगा क्या? या अल्लाह, बस यही दिन देखने रह गए थे क्या? वो मंदिर मैंने मंगवाया है, रसिका ने नहीं। क्या? क्या कहा आपने? वो मंदिर आपने मंगवाया है? पर क्यों अम्मी, ये तो नहीं। माना कि हमारे मजहब में मूर्ति पूजा नहीं होती और ना ही कोई अपने घर में मस्जिद बनवाता है, लेकिन जहाँ से रसिका आई है वहाँ घरों में मंदिर बनवाए जाते हैं, जहाँ भगवान की मूर्ति रखी जाती है और उनकी पूजा की जाती है। अब रसिका खुद तो कुछ कहेगी नहीं, तो मैंने सोचा कि अम्मी, मेरी तो कुछ समझ नहीं आ रहा कि आप लोग आखिर उसे इतना सिर क्यों चढ़ा रहे हैं। सिर नहीं चढ़ा रहे हैं, जैसे तुम्हें इस घर में नमाज पढ़ने से कोई नहीं रोक सकता, ऐसे ही रसिका को भी अपनी पूजा करने का पूरा हक है, समझी तुम? नगमा पहले तो सिर्फ रसिका से नाराज थी, लेकिन अब वो अपनी सास से भी गुस्सा हो गई थी। ये सारी बातें रसिका ने सुन ली थी, पर उसे यकीन था कि एक दिन नगमा का गुस्सा जरूर शांत होगा और सब ठीक हो जाएगा। वक्त गुजरता गया। नगमा हर रोज नमाज पढ़ती और रसिका अपना पूजा पाठ किया करती। एक दिन जब नगमा बगीचे की साफ सफाई कर रही थी, तभी रसिका कपड़े सुखाने के लिए वहां आई। रसिका को देखकर नगमा कुछ नहीं बोली, लेकिन तभी रसिका ने देखा कि वहां खड़ा एक पुराना पेड़ टूटकर बस गिरने ही वाला है और वो नगमा की तरफ ही गिरने वाला था। उसे देखते ही रसिका ने अपने हाथों में पकड़े कपड़े तुरंत फेंके और वो नगमा की तरफ भागी। उसने नगमा को जोर का धक्का दिया, लेकिन खुद उस पेड़ के नीचे आ गई। भारी भरकम पेड़ के गिरने से रसिका के सिर पर गहरी चोट आई। पहले तो नगमा को कुछ समझ नहीं आया, लेकिन अगले ही पल वो सारा मामला समझ गई। रसिका को बेहोश देखकर नगमा जोर से चिल्लाई और रसिका को अपने साथ अस्पताल लेकर गई। और फिर अम्मी, अम्मी रसिका ठीक तो हो जाएगी ना?
<laughs> अल्लाह से दुआ करो बेटी, उसके सिर पर बड़ी गहरी चोट आई है। सब मेरी वजह से हुआ है अम्मी, अगर उसे कुछ हो गया तो मैं खुद को माफ नहीं कर पाऊंगी। रसिका अस्पताल में भर्ती थी और उसका इलाज चल रहा था, पर उसे होश नहीं आ रहा था। तब नगमा भागी भागी अपने घर गई और वहां अल्लाह से रसिका के जल्द ठीक होने की दुआ करने लगी। थोड़ी देर बाद वो उठी और रसिका के मंदिर की तरफ गई। उसने मंदिर में धूप जलाई और भगवान के सामने हाथ जोड़कर बोली, मैं नहीं जानती कि आपकी इबादत कैसे की जाती है, लेकिन रसिका को बचा लीजिए भगवान, वरना मैं खुद को कभी माफ नहीं कर सकूंगी। नगमा की आंखों में आंसू थे और भगवान ने वाकई नगमा की पुकार सुन ली थी। अस्पताल में रसिका को होश आ गया था और कुछ ही दिनों में वो पूरी तरह ठीक होकर घर वापस आ गई। जब रसिका घर पहुंची तो उसे घर में घुसते ही धूप की सुगंध आई। वो सीधे अपने मंदिर की तरफ गई तो उसने देखा कि नगमा ने मंदिर में धूप जला रखी थी और पूरा मंदिर चमक रहा था और मंदिर के पास ही नगमा आरती की ज्योति जला रही थी। उसे देखकर रसिका की आंखों में खुशी के आंसू आ गए। रसिका को देखकर नगमा ने उसे गले लगाया और खूब रोई। फिर उसी शाम, लो रसिका चाय पी लो। अरे वाह, आपने तो बहुत अच्छी चाय बनाई है भाभी, पर तुमने तो कहा था कि तुम ज्यादा अच्छी चाय बनाती हो, शाम को मुझे तुम्हारे हाथ की चाय पीनी है। अब सब ठीक था। नगमा ने अपने हाथों से उस दीवार को गिरा दिया था जो उसने खुद अपने और रसिका के बीच खड़ी की थी। अब पूरा घर एक था। नमाज और पूजा पाठ का भेद होते हुए भी दोनों devrani jethani अब एक दूसरे के लिए बहनों से कम नहीं थीं। सीमा और राधा दोनों सगी बहनें थीं, मगर दोनों के स्वभाव में जमीन आसमान का अंतर था। राधा जहां स्वभाव से विनम्र और दरिया दिल थी, वहीं सीमा एक नंबर की स्वार्थी और लालची थी। कॉलेज खत्म होने के बाद उनके माँ बाप ने उनकी शादी करने का फैसला किया। चूंकि सीमा बड़ी थी इसलिए पहले उसकी शादी तय की गई। एक दिन घर में सीमा और राधा अपने माता पिता के साथ बैठे हुए थे।
सीमा बेटा, मैंने तुम्हारे लिए एक लड़का देखा है। ये देखो, ये उसकी फोटो है।
ये तो बताइए पापा कि लड़का कितना पढ़ा लिखा है, उसका घर परिवार कैसा है। मैं नहीं चाहती कि मेरी शादी किसी कम पढ़े लिखे या गरीब से हो जाए।
अरे बेटा, लड़का बैंक में ऊंचे पद पर है, अच्छा खाता पीता घराना है उसका, रुपए पैसों की कोई कमी नहीं है।
तो फिर ठीक है, मुझे मंजूर है ये रिश्ता। निश्चित समय पर बड़े धूमधाम से सीमा की शादी कर दी गई। चूंकि सीमा बड़ी बेटी थी इसलिए उसके पापा ने शादी में कोई कसर नहीं छोड़ी। उन्होंने अपनी हैसियत से ज्यादा खर्च किया इस शादी पर। इसकी वजह से उन पर अच्छा खासा कर्ज भी हो गया। कुछ समय बाद राधा भी शादी के लायक हो गई। एक दिन,
सुनो जी, मैंने राधा के लिए भी एक लड़का देखा है। ये लोग सीमा के ससुराल वालों जितने अमीर तो नहीं हैं, मगर शहर में उनका अपना घर और अपनी किराने की दुकान है।
अपनी राधा खुश तो रहेगी ना वहाँ।
हाँ हाँ क्यों नहीं? चाहता तो मैं भी था कि सीमा की तरह राधा की शादी भी बड़े धूमधाम से करूँ, मगर पैसे की समस्या सामने खड़ी है। कितने बड़े बड़े घरों में उसके लिए रिश्ता देखा, मगर पैसों की वजह से बात आगे नहीं बढ़ पाई।
तभी राधा वहाँ आ जाती है। वो अपने माता पिता की सारी बातें सुन चुकी थी। आप चिंता मत करो पापा, आपने जहाँ मेरा रिश्ता तय किया है, मैं वहीं खुश रहूँगी। मुझे तो बस आप लोगों का आशीर्वाद चाहिए। राधा की बातें सुनकर उसके पिता को थोड़ी शांति मिली। निश्चित समय पर बड़े ही सीधे साधे तरीके से राधा की भी शादी हो गई। राधा के ससुराल में केवल उसकी सास थी, जो अक्सर बीमार रहा करती थी। राधा ने आते ही घर की सारी ज़िम्मेदारी अपने सर ले ली, जिससे उसकी सास को बड़ी राहत मिली। राधा दिन भर घर का काम करती थी और समय मिलने पर वह दुकान के कामों में अपने पति का हाथ भी बटाती थी। उधर सीमा की ज़िंदगी ऐशो आराम से गुजर रही थी। कभी शॉपिंग तो कभी किटी पार्टी। उसका सारा समय इन्हीं चीज़ों में बीतता था। एक दिन राधा और उसके पति दुकान पर थे। तभी वहाँ एक चमचमाती कार आकर रुकी। उसमें से सीमा और उसके पति निकले। सीमा के हाथ में मिठाई का डिब्बा था। दोनों दुकान में गए और सीमा राधा को मिठाई का डिब्बा देते हुए बोली, तेरे जीजा जी ने आज ही इस कार की डिलीवरी ली है। पूरे बीस लाख की कार है। मैंने सोचा ये खुशखबरी राधा को दी जाए। दरअसल सीमा राधा को जलाने के लिए अपनी कार दिखाने वहाँ आई थी, मगर भोली भाली राधा उसकी इस चाल को समझ नहीं पाई। मगर राधा का पति अनिल इन बातों को समझ गया। सीमा और उसके पति के जाने के बाद अनिल बोला,
तुम्हारी बहन यहाँ खुशखबरी देने नहीं आई थी, बल्कि हमें जलाने के लिए यहाँ आई थी। वो जानती है ना कि हमारी हैसियत नहीं है ना कार खरीदने की, इसलिए अपनी नई कार दिखाकर हमें जलाना चाहती थी।
नहीं जी, ऐसी कोई बात नहीं है। वो भला हमें क्यों जलाना चाहेगी?
ऐसी ही बात है, उसे पता है ना कि मैं कभी कार नहीं खरीद सकता। मामूली दुकानदार जो हूँ, और उसका पति तो बैंक में बड़ा अफसर है ना।
क्यों? किसने कहा कि तुम कभी कार नहीं खरीद सकते? तुम ज़रूर कार खरीदोगे। अरे, सीमा का पति तो बैंक में नौकरी करता है। एक हिसाब से देखें तो वो बैंक का नौकर है। उसे बैंक के हिसाब से काम करना पड़ता है। मगर यहाँ तुम तो अपने मालिक खुद हो। तुम जैसे चाहो अपनी मर्ज़ी के मुताबिक काम कर सकते हो। अगर तुम ठान लो तो कुछ भी कर सकते हो। मैं हर कदम पर तुम्हारे साथ हूँ। देखना, थोड़े ही दिनों में तुम एक कार क्या दस कारों के मालिक बन जाओगे। उसने सारी चिंता छोड़कर जी तोड़ मेहनत करना शुरू किया। वो रोज़ाना सुबह सात बजे दुकान खोलता था और देर रात दस बजे तक दुकान पर ही रहता था। दोपहर के बाद राधा भी उसका हाथ बटाने दुकान पर आ जाती थी। राधा और अनिल दोनों ही स्वभाव से कोमल थे। ग्राहकों से बड़ी ही विनम्रता से बात करते थे। इसका नतीजा ये होता था कि जो भी एक बार उनके यहाँ से सामान ले जाता, वो फिर बार बार वहीं आता था।
ग्राहकों को कम दाम में अच्छा माल देने के लिए राधा और अनिल ने एक शानदार योजना बनाई। वो दुकान का सामान शहर के व्यापारियों से न खरीदकर सीधे दिल्ली और मुंबई जैसे बड़े शहरों से मंगाने लगे। इससे ग्राहकों को भी अच्छा सामान मिल जाता था और दुकान में मुनाफा भी ज़्यादा होता था। इस तरह धीरे धीरे कुछ ही सालों में अनिल ने राधा के नाम से कई किराने, फल सब्जियों और डेयरी उत्पादों की दुकानों का शुभारंभ किया और उनका नाम रखा राधा ग्रोसरी मार्ट। अब अनिल और राधा की शहर में कई ग्रोसरी दुकानें थीं। उनकी गिनती अब शहर के जाने माने और अमीर हस्तियों में होने लगी थी। राधा की सास तो खुशी से फूली नहीं समाती थी, वो सबसे कहती थी, अरे मेरी बहू तो साक्षात लक्ष्मी का रूप है, वो इस घर में आई और देखो घर को क्या से क्या बना दिया। साक्षात लक्ष्मी है मेरी बहू, मिट्टी को हाथ लगा दे तो सोना बन जाए। एक दिन अनिल नई कार लेकर घर आया। अरे फिर नई कार ले आए?
<laughs> मैं कुछ नहीं कर रहा, ये तो तुम्हारी बात ही सच हो रही है।
कौन सी बात?
अरे तुमने ही तो कहा था ना कि मैं एक नहीं दस कारों का मालिक बनूँगा। लो, उनमें से सात तो आ गई, बस अब तीन और बची हैं।
राधा खिलखिलाकर हंसती।
चलो इसी खुशी में तुम्हारी बहन के घर मिठाई दे आए।
दोनों मिठाई लेकर सीमा के घर चले। कार से उतरकर दोनों उसके घर के अंदर पहुँचे। अंदर सीमा और उसके पति में लड़ाई चल रही थी। इस लड़ाई की धुन में उन्हें पता ही नहीं चला कि कब राधा और अनिल वहाँ आए। अरे मैं पूछती हूँ कि ज़रूरत क्या थी बैंक में पैसे गबन करने की? तुम्हारी जमानत करवाने में घर की सारी जमा पूंजी खर्च हो गई। ऊपर से बैंक ने तुम्हें नौकरी से भी निकाल दिया है। घर में एक पैसा भी नहीं है, घर गाड़ी सब गिरवी पड़े हैं। तुम्हारे एक गलत कदम ने सब मिट्टी में मिला दिया।
मैंने क्या अपने लिए बैंक से पैसे गबन किए थे? ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है। तुम्हें ही शौक चढ़ा था पार्टी करने का, शॉपिंग करने का। अब भुगतो।
देखो जी, ताने मत मारो। कोई और लड़की होती तो अब तक तुम्हें ठेंगा दिखाकर अपने मायके चली गई होती।
तो तुम भी चली जाओ ना, किसने रोका है तुम्हें?
जानते हो ना कि मेरे मायके की हालत खराब है, इसीलिए शेर बन रहे हो। अभी वो लोग झगड़ ही रहे थे कि उनकी नज़र अनिल और राधा पर पड़ती है। सीमा रोते हुए राधा से लिपट जाती है।
अरे आप लोग यहाँ, मैं मैं आपको कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है, हम लोग सब जान चुके हैं। मैंने सुना है इस महीने आप एक नई ग्रोसरी स्टोर खोलने वाले हो। अगर वहाँ का मैनेजर आप मुझे बना दें तो बड़ी कृपा होगी। हमारे घर की हालत तो आप देख ही रहे हैं, आपसे कुछ छुपा हुआ नहीं है।
अनिल और राधा ने एक बार एक दूसरे की ओर देखा और फिर सीमा के पति को हाँ बोल दिया।
अब सीमा का सारा घमंड चूर चूर हो गया था। एक समय में जिसे वो अपने दौलत की झूठी शान दिखाकर जलाना चाहती थी, आज वो उसी के रहमो करम पर थी। उसे एहसास हो गया था कि दौलत पर कभी घमंड नहीं करना चाहिए।